Hello everyone, objective Adda में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आशा करता हूं कि आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा। Science की पहले एक सीरीज आ चुकी है, जो फर्स्ट पार्ट है वो Science का आ चुका है, यह आज सेकंड पार्ट है। पहले पार्ट में हमने मात्रक के बारे में जाना और इसके अलावा आपको बता देता हूँ कि हमारे हिस्ट्री की भी सीरीज चलती है और जो वीकली current affair उसके भी हमारी सीरीज चलती है। एक से सात अप्रैल और सात से चौदह अप्रैल दोनों वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं, जिसमें आप एक एक अप्रैल से चौदह अप्रैल तक के वीडियो देख सकते हैं। और current affair बहुत अच्छी तरीके से समझाया गया है और जो एग्ज़ाम में आने का पूरा पूरा चांस है। चलो दोस्तों, Science की सीरीज में जो पार्ट नंबर टू है उसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, physics के पिता न्यूटन ने सन सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में किस पुस्तक में सबसे पहले गति के नियम को प्रतिपादित किया? इसमें आपको यह बताना है कि न्यूटन साहब ने सोलह सौ सत्तासी में जो गति का नियम है वो किस बुक में प्रतिपादित किया। ये क्वेश्चन एसएससी 2010 में आ चुका है। और चलो दोस्तों देखते हैं कि किस बुक में उन्होंने प्रतिपादन किया। फर्स्ट ऑप्शन है वेल्थ ऑफ नेशन में किया, आ, या रिपब्लिक में किया, या एयरपोर्ट नामक बुक, बुक में किया, या प्रिंसिपिया नामक बुक में किया। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, प्रिंसिपिया नामक बुक में उन्होंने जो गति के नियम है उसको प्रतिपादित किया। अन्य बुक है उसके बारे में भी जान लेते हैं। जो वेल्थ ऑफ नेशन है ये एडम स्मिथ की बुक है, और जो रिपब्लिक नामक बुक है ये प्लेटो की बुक है, और जो एयरपोर्ट नामक बुक बुक है ये है आर्थर हेले की। दोस्तों वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, जिसमें जो भी पहले के जो एग्ज़ाम हुए उनके सभी क्वेश्चन डाले गए हैं, इनके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं है। चलो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, जड़त्व का नियम किसने दिया? आपको ये बताना है कि जो जड़त्व का नियम है वो किसने दिया। क्या ये जे जे थॉम्सन ने दिया, क्या ये सर आइजैक न्यूटन ने दिया, क्या ये गोल्डस्टीन ने दिया, क्या ये रदरफोर्ड ने दिया?
ये चार ऑप्शन है, आपको जो करेक्ट ऑप्शन है वो बताना है। और आप जो इसका आंसर है वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो इसका right answer option number two, sir Isaac Newton ने जड़त्व का नियम दिया था। तो इसके अलावा दोस्तों हम देखते हैं जो जे जे थॉम्सन है, इन्होंने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। और जो गोल्डस्टीन है, जो वैज्ञानिक है, इन्होंने प्रोटॉन की खोज की थी। और जो प्रोटॉन है इसका जो नामकरण है वो रदरफोर्ड ने किया था। रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की थी और ये नाभिक की खोज 1911 में की थी। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। आ, आपको ये बताना है, कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल के कण झड़कर गिर पड़ते हैं, ये किस नियम का उदाहरण है? क्या ये न्यूटन की गति का पहला नियम है? क्या ये न्यूटन की गति का दूसरा नियम है? क्या ये न्यूटन की गति का तीसरा नियम है? क्या ये मतलब कि इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस. तो आ, ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है जो करेक्ट आंसर है। इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर वन, न्यूटन की गति का पहला नियम है ये जो कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल के कण झड़कर गिर पड़ते हैं। और न्यूटन की जो गति का जो फर्स्ट नियम है, न्यूटन की गति का जो फर्स्ट नियम यह बताता है कि अगर कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वो विराम अवस्था में ही रहेगी, अगर वो वस्तु अगर गतिशील अवस्था में है तो वो गतिशील अवस्था में रहेगी जब तक उस वस्तु पर कोई बाह्य बल कार्य ना करे तब तक वो वस्तु उसी अवस्था में रहेगी। और जो न्यूटन की गति का जो फर्स्ट नियम है इसके और भी उदाहरण है। एक तो उदाहरण ये है कि जो ठहरी हुई मोटर या रेलगाड़ी के अचानक चल पड़ने पर उसमें बैठे यात्री पीछे की ओर झुक जाते हैं। मतलब कि अगर कोई मोटर या गाड़ी अचानक चले तो उसमें एकदम से चलने से जो व्यक्ति है वो पीछे की ओर झुक जाते हैं। और इसका दूसरा नियम है, जो चलती हुई मोटर गाड़ी अगर अचानक उस पर ब्रेक लगा दें तो व्यक्ति उसमें आगे की ओर झुकेगा। तो इसमें ये साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो जब तक बाह्य बल कार्य नहीं करेगा तब तक न्यूटन की जो गति का नियम है वो परिपूर्ण नहीं होगा। तो इससे जो न्यूटन की गति का जो फर्स्ट नियम है इससे हमें बल की परिभाषा भी प्राप्त होती है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन ये है, बंदूक से गोली चलाने पर। अगर हम बंदूक से गोली चलाएं, चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगाना, मतलब कि अगर जब हम बंदूक से गोली चलाते हैं तो एकदम से जो पीछे की ओर धक्का लगता है वो किस बल के कारण लगता है? क्या ये न्यूटन की गति का द्वितीय नियम के कारण, क्या ये न्यूटन की गति का तृतीय नियम के कारण, क्या ये न्यूटन की गति का प्रथम नियम के कारण, या न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण बल का नियम के कारण? ये चार ऑप्शन है, आपको जो करेक्ट आंसर है वो बताना है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, ये न्यूटन की गति का द्वितीय नियम है। सॉरी, न्यूटन की गति का द्वितीय नहीं, न्यूटन की गति का तृतीय नियम है। आ, और न्यूटन की गति का जो तृतीय नियम है इसका उदाहरण है जैसे रॉकेट को उड़ाने में या नाव से, जैसे हम कोई नाव है, जिस नाव किनारे पर खड़ी है तो जैसे हम नाव से उतरते हैं तो जैसे जो नाव है वो थोड़ी वो पीछे की तरफ खिसकती है। यही जो संवेग संरक्षण का नियम है, ये दूसरा नियम है। और ये तीसरा नियम है जो है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है जो न्यूटन की गति के दूसरे नियम का अन्य नाम क्या है? आपको यह बताना है कि जो न्यूटन की गति का जो दूसरा नियम है उसका अन्य नाम क्या है। आ, क्या उसका नाम गैलीलियो का नियम है, क्या उसका नाम संवेग संरक्षण का नियम है, क्या उसका नाम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है, क्या उसका नाम जड़त्व का नियम है? ये चार ऑप्शन है, आपको जो राइट आंसर है वो बताना है। तो इसका सही आंसर अभी मैंने बताया, ये संवेग संरक्षण का नियम है, ऑप्शन नंबर टू। और जो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है यो जो ये है जो न्यूटन की गति का तृतीय नियम है। और जो गैलीलियो का नियम और जड़त्व का नियम है ये गति का जो प्रथम नियम है, जो न्यूटन की गति का प्रथम नियम है उसके अन्य नाम है। चलो ठीक, चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, कपड़ा सुखाने की मशीन, दूध से मक्खन निकालने की मशीन, और ये किस बल के उदाहरण है? मतलब कि जो कपड़ा सुखाने की मशीन मतलब वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन और दूध से मक्खन निकालने की मशीन किस बल के उदाहरण है? क्या ये अपकेंद्रीय बल के उदाहरण है, क्या ये अभिकेंद्रीय बल के उदाहरण है, क्या ये गुरुत्वाकर्षण बल के उदाहरण है, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर वन, ये अपकेंद्रीय बल के उदाहरण है। मतलब कि इसमें जो बल का जो झुकाव है केंद्र की तरफ ना रह के बाहर की तरफ रहता है।
चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात है, मौत के कुएं में चक्कर लगाती हुई मोटर बाइक किस बल का उदाहरण है? मतलब कि आपको ये बताना है कि जो मौत के कुआं है, जैसे हम आ, आ, मेला भरता है तो उसमें देखते हैं कि जो मौत के कुएं लगाए होते हैं उसमें जो मोटर बाइक के अंदर चलाता है तो ये किस बल का उदाहरण है, मतलब किस बल के कारण होता है? क्या ये गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है, क्या ये अभिकेंद्रीय बल के कारण होता है, क्या ये अपकेंद्रीय बल के कारण होता है, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, ये अभिकेंद्रीय बल के कारण होता है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, बल और विस्थापन का गुणनफल कहलाता है। मतलब कि आपको यह बताना है कि जो बल और विस्थापन है, बल और विस्थापन है, इसका गुणन गुणनफल क्या कहलाता है? क्या इसे हम ऊर्जा कहेंगे, क्या इसे हम शक्ति कहेंगे, क्या इसे हम कार्य कहेंगे, क्या इसे हम श्यानता कहेंगे? तो इस ये चार ऑप्शन है, इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कार्य। जो बल और विस्थापन का गुणनफल कहलाता है उसे हम कार्य कहते हैं। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, question number nine है, किस कोण पर किए गए कार्य का मान शून्य होता है? मतलब कि आपको यह बताना है कि को, किस कोण पर किए गए कार्य का मान शून्य होता है। क्या हम साठ डिग्री पर करें, क्या हम 45 डिग्री पर करें, क्या हम 90 डिग्री पर करें, क्या हम 180 डिग्री पर करें? मतलब जो कार्य है उसका मान शून्य होता है। तो इसका right answer option number C, मतलब कि ऑप्शन नंबर थ्री, नब्बे डिग्री पर जब हम कार्य करेंगे तो इसका मान जो शून्य होगा। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में चक्कर लगाते हुए उपग्रह द्वारा कितना कार्य किया जाता है? मतलब कि आपको यह बताना है कि जो अंतरिक्ष में जो चक्कर लगाता है उपग्रह, उसके द्वारा कितना कार्य किया जाता है। उसके द्वारा शून्य कार्य किया जाता है, उसके द्वारा अधिकतम कार्य किया जाता है, उसके द्वारा अधिक कार्य किया जाता है, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस। तो इसका right answer option number one, शून्य। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपको यह बताना है, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। मतलब कि आपको यह बताना है कि जो कार्य करने की क्षमता है उसको हम क्या कहते हैं? क्या उसे हम शक्ति कहते हैं, क्या उसे हम ऊर्जा कहते हैं, क्या उसे हम समय कहते हैं, क्या उसे हम त्वरण कहते हैं? तो इसका right answer option number two, उसे हम बोलेंगे ऊर्जा। कार्य करने की क्षमता को हम बोलेंगे ऊर्जा। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
ये जो सभी क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो एग्जामों में आए हुए हैं। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है, मतलब कि आपको यह बताना है कि जो ऊर्जा है उसका एसआई मात्रक क्या होता है। क्या उसका कैलोरी होता है जो एसआई मात्रक, क्या उसका रेम होता है, क्या उसका पास्कल होता है, क्या उसका जूल होता है। तो ये चार ऑप्शन है। आपको अगर आ, इन जो क्वेश्चन है उनका आंसर आता है तो वीडियो को पॉज करके आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। चलो दोस्तों इसका right answer option number four joule. जो ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक होता है वो होता है जूल। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर को ये बताना है कि जो टेलीफोन लाइन में टेलीफोन लाइन में कौन सी ऊर्जा प्रवाहित, टेलीफोन लाइन में कौन सी ऊर्जा प्रवाहित होती है? क्या टेलीफोन लाइन में गतिज ऊर्जा प्रवाहित होती है, क्या टेलीफोन लाइन में विद्युत ऊर्जा प्रवाहित होती है, क्या टेलीफोन लाइन में ध्वनि ऊर्जा प्रवाहित होती है, क्या टेलीफोन में टेलीफोन लाइन में रासायनिक ऊर्जा प्रवाहित होती है। ये चार आ, जो ऑप्शन है उसमें से जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका right answer option number two विद्युत धारा। जो टेलीफोन लाइन में जो ऊर्जा प्रवाहित होती है वो होती है विद्युत धारा। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करने वाला साधन। आपको यह बताना है कि जो रासायनिक ऊर्जा है को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करने वाला साधन कौन सा है। क्या ये सेल है, क्या ये जनितर है, क्या ये मोटर है या ये स्पीकर है। मतलब चार ऑप्शन है, इसको कर, जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका right answer option number one cell के द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है question number fifteen. Question number fifteen, पौधा प्रकाश ऊर्जा को बदलता है। मतलब आपको यह बताना है कि जो पौधा है वो प्रकाश ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है। क्या ये यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, क्या ये रासायनिक ऊर्जा में बदलता है, क्या ये गतिज ऊर्जा में बदलता है या ये काइनेटिक Energy में बदलता है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, ये रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। पौधा प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला साधन। आपको यह बताना है कि जो यांत्रिक ऊर्जा है को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला कौन सा साधन है। क्या ये विद्युत मोटर है, क्या ये डायनेमो है, क्या ये विद्युत सेल है या ये माइक्रोफोन है। आ, तो इसका जो right answer option number two, dynamo के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है और विद्युत मोटर के द्वारा यांत्रिक जो विद्युत ऊर्जा है उसको यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है।
चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, आपको ये बताना है कि जो यांत्रिक ऊर्जा है को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला साधन, मतलब कि यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला साधन कौन सा है? क्या ये ट्यूबलाइट है, क्या ये मोमबत्ती है, क्या ये सितार है, क्या ये विद्युत मोटर है? तो इसका right answer option number three, sitar के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। अब दोस्तों इसमें जैसे आपको मोमबत्ती दे रखा है, मोमबत्ती के द्वारा हम जो रासायनिक ऊर्जा है उसको ऊष्मा या प्रकाश में परिवर्तित कर सकते हैं। और जैसे ये ट्यूबलाइट दे रखा है, ट्यूबलाइट के द्वारा भी जैसे हम विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित कर सकते हैं। आ, ये आपको ध्यान रखना है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला साधन। मतलब कि आपको यह बताना है कि जो ध्वनि ऊर्जा है उसको विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला जो साधन है वो कौन सा है। अब देखो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है लाउड स्पीकर, सेकंड ऑप्शन है माइक्रोफोन, थर्ड ऑप्शन है मोमबत्ती और फोर्थ ऑप्शन है विद्युत सेल। देखो दोस्तों मैंने आपको विद्युत सेल के बारे में बता दिया है, मोमबत्ती के बारे में बता दिया है। बात रही दो ऑप्शन, एक तो लाउड स्पीकर, एक माइक्रोफोन। लाउड स्पीकर के द्वारा जो विद्युत ऊर्जा है उसको ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है और जो माइक्रोफोन है, माइक्रोफोन के द्वारा जो ध्वनि ऊर्जा है उसको हम विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेंगे। तो इसका right answer option number two, microphone. चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। 19 नंबर क्वेश्चन है जो प्रत्यावर्ती धारा है, प्रत्यावर्ती मतलब कि एसी, एसी को डीसी दिश धारा में बदलने वाला उपकरण। आपको यह बताना है जो एसी को डीसी में रूपांतरित करने वाला जो उपकरण है कौन सा है। क्या ये रेक्टिफायर है, क्या ये कैथोड है, या कंडेंसर है, या ये इन्वर्टर है। तो ये चार ऑप्शन है। अगर आप को ये इन जो ऑप्शन है या क्वेश्चन है इसका अगर आंसर आता है तो वीडियो को पॉज करके आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे सकते हैं। तो इसका right answer option number one, rectifier के द्वारा प्रत्यावर्ती धारा को दिश धारा में बदला जाता है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है घरों में डीसी को एसी में बदलने वाला साधन।
जो आ, हमारे घर में जैसे एसी है, डीसी है, उसको एसी में बदलने वाला साधन कौन सा है? क्या ये रेक्टिफायर है, क्या ये कैथोड है, क्या ये कंडेंसर है या इन्वर्टर है? ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको जो करेक्ट आंसर है वो बताना है। तो इसका right answer option number four inverter. Inverter के द्वारा डीसी को एसी में बदला जाता है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ऊर्जा व द्रव्यमान के संबंध में किसने सिद्धांत दिया? मतलब कि आपको यह बताना है कि जो ऊर्जा व द्रव्यमान के संबंध में किसने जो सिद्धांत दिया। क्या उन्होंने फेराडे ने दिया था, क्या ये लेंज ने दिया, या ये किरचॉफ ने दिया, या आइंस्टीन जो विज्ञान के बड़े ज्ञाता है, ज्ञाता थे आइंस्टीन बाबा, आ, क्या इन्होंने दिया था? तो इसका right answer option number four correct Einstein साहब ने दिया था। आ, चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस है जो ई बराबर एम सी स्क्वायर का सिद्धांत किसने दिया? आपको यह बताना है ई बराबर एम सी स्क्वायर का सिद्धांत किसने दिया? क्या ये सिद्धांत फेराडे ने दिया, क्या ये सिद्धांत लेंज ने दिया, क्या ये सिद्धांत आइंस्टीन ने दिया, क्या ये सिद्धांत किरचॉफ ने दिया? ये क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आ, सभी क्वेश्चन वहीं से उठाए है मैंने। तो चलो दोस्तों इसका जो correct answer option number three Einstein ने दिया था, ये जो ई बराबर एम सी स्क्वायर। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? मतलब कि आपको यह बताना है कि जो किलोवाट घंटा है ये किसका मात्रक है? क्या ये विद्युत शक्ति का मात्रक है, क्या ये विद्युत ऊर्जा का मात्रक है, क्या ये कार्य का मात्रक है, क्या ये धारिता का मात्रक है? ये चार ऑप्शन है, इसमें जो करेक्ट आंसर है, जो करेक्ट आंसर है आपको बताना है। तो इसका right answer option number two विद्युत ऊर्जा का जो ये किलोवाट घंटा ये विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं? आपको ये बताना है कि जो एक अश्व शक्ति है उसमें कितने वाट होते हैं, मतलब कि सात सौ छियासी वाट होते हैं या सात सौ चार सौ छियासी वाट होते हैं या सात सौ छियालीस वाट होते हैं या एक हज़ार वाट होते हैं। तो दोस्तों इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका right answer option number three सात सौ छियालीस वाट होते हैं इस एक अश्व शक्ति में।
चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है शक्ति का मात्रक। मतलब कि आपको यह बताना है कि जो इनमें से शक्ति का मात्रक कौन सा है। क्या शक्ति का मात्रक अश्व शक्ति है, क्या शक्ति का मात्रक वाट है, क्या शक्ति का मात्रक किलोवाट है, क्या शक्ति का मात्रक उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ this. तो इसका right answer option number four, उपरोक्त सभी। जो शक्ति का मात्रक है अश्व शक्ति भी है, वाट भी है, किलोवाट भी है, ये तीनों ऑप्शन करेक्ट है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 है ऊर्जा मापने के लिए घरों में काम आता है। मतलब कि आपको यह बताना है कि ऊर्जा मापने के लिए घरों में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। क्या किलोवाट का उपयोग किया जाता है, क्या एमीटर का उपयोग किया जाता है, क्या Energy मीटर का प्रयोग किया जाता है, क्या रीडर का प्रयोग किया जाता है। ये चार ऑप्शन है, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका right answer option number three, energy meter के द्वारा जो घरों में वो ऊर्जा मापी जाती है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से अदिश राशि। आपको ये बतानी है, बताना है कि इनमें से अदिश राशि कौन सी है। मैंने अदिश राशि और सदिश राशि पिछले वाले जो पार्ट नंबर वन है उसमें मैंने बता दिया है। तो चलो दोस्तों देखते हैं इसमें जो करेक्ट आंसर है कौन सा है। आ, क्या जो अदिश राशि है कार्य एक अदिश राशि है, क्या ऊर्जा अदिश राशि है, क्या शक्ति अदिश राशि है, या उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ दिस. तो इसका right answer option number four, ये जो सभी है, कार्य है, ऊर्जा है, शक्ति है, ये सभी क्या है, एक अदिश राशि है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है निम्न में से वाट किसका मात्रक है। आपको यह बताना है कि जो वाट है ये किसका मात्रक है। क्या ये कार्य का मात्रक है, क्या ये ऊर्जा का मात्रक है, क्या ये शक्ति का मात्रक है, क्या ये मतलब उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ दिस. तो इसका right answer option number three, ये जो वाट है वो शक्ति का मात्रक है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है निम्न में से रासायनिक ऊर्जा का भंडार है। मतलब कि जो रासायनिक ऊर्जा है उसको जो उसका भंडार है वो क्या, मतलब किस में भंडारित किया जाता है। क्या उसे जनरेटर में भंडारित किया जाता है, क्या उसे मोटर में, क्या उसे बैटरी में, या उसे सौर ऊर्जा में। मतलब कि आपको ये चार ऑप्शन है जिसमें से करेक्ट आंसर बताना है, उसका करेक्ट आंसर क्या है। तो इसका right answer option number three, जो रासायनिक ऊर्जा है उसको बैटरी में जो भंडारित किया जाता है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, यदि किसी वस्तु का वेग दुगुना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा होगी। मतलब कि आपको यह बताना है कि किसी वस्तु का वेग दुगुना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। क्या उसकी गतिज ऊर्जा इसमें सॉरी नहीं लिख रहा है दुगुनी, यहाँ पर लिखना है दुगुनी। क्या उसमें जो गतिज ऊर्जा दुगुनी होगी, क्या उसमें जो गतिज ऊर्जा है वो चार गुनी होगी, या उसमें गतिज ऊर्जा आधी हो जाएगी, या इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। ये चार ऑप्शन है, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू, इसमें जो जो वेग दुगुना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चाबी वाली गाड़ी में संचित ऊर्जा होती है। मतलब कि आपको यह बताना है जो चाबी वाली गाड़ी है उसमें संचित ऊर्जा कौन सी होती है। क्या उसमें गतिज ऊर्जा होती है, क्या उसमें ऊष्मा ऊर्जा होती है, क्या उसमें स्थितिज ऊर्जा होती है, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री, स्थितिज ऊर्जा होती है। चाबी वाली गाड़ी में जो संचित की जाती है वो स्थितिज ऊर्जा होती है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है। मतलब कि कोई व्यक्ति है वो एक दीवार को धक्का देता है पर विस्थापित करने में असफल रहता है। मतलब कि उस दीवार को विस्थापित उस जगह से हिलाने में असफल रहता है, तो वे करता है, मतलब कोई कार्य नहीं, या ऋणात्मक कार्य, या वे धनात्मक परंतु अधिक कार्य नहीं, या वे अधिकतम कार्य। ये चार ऑप्शन है, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर वन, कोई कार्य नहीं करता, क्योंकि वहां से दीवार तो हिली नहीं तो कोई कार्य हुआ ही नहीं। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है। मतलब कि आपको यह बताना है कि ये चार ऑप्शन है, इनमें से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है। चली हुई गोली, जिस बंदूक से निकल गई गोली, बहता हुआ पानी, बहता हुआ पानी, और चलता हुआ चलता हथौड़ा, या खींचा हुआ धनुष। ये चार ऑप्शन है, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों खींचा हुआ धनुष, ये जो गतिज ऊर्जा है उसका उदाहरण नहीं है। चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कार्य मतलब कार्य बराबर क्या होता है, आपको ये बताना है। क्या कार्य बराबर बल इंटू कार्य होता है, या सेकंड ऑप्शन ऊर्जा इंटू कार्य होता है, या बल इंटू विस्थापन होता है, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस. ये चार ऑप्शन है, जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री, बल इंटू विस्थापन, ये कार्य बराबर होता है।
चलो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर, स्थितिज ऊर्जा मतलब कि स्थितिज ऊर्जा बराबर क्या होता है? स्थितिज ऊर्जा क्या एम जी एच मतलब कि एम का मतलब द्रव्यमान और जी का जो जी है और एच एच मतलब ऊंचाई ये, और सेकंड ऑप्शन है एम यू स्क्वायर और एम थर्ड ऑप्शन है एम जी एल और जो फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई कोई नहीं, नन ऑफ दिस। तो इसका जो दोस्तों जो राइट आंसर है option number A, option number एक, मतलब कि एम बराबर द्रव्यमान, जी बराबर गुरुत्वाकर्षण बल, एच बराबर ऊंचाई। तो इसका आंसर है वन। चलो दोस्तों आज हमने पैंतीस क्वेश्चन देखे, जो कार्य, ऊर्जा और शक्ति का टॉपिक था उसमें से जो सभी क्वेश्चन जो पीछे प्रीवियस ईयर एग्जामों में आए हुए थे वो सभी क्वेश्चन हमने देख लिए हैं। और वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए, क्योंकि दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को इस वीडियो से फ़ायदा होगा। चलो दोस्तों आगे हम इसी प्रकार सीरीज़ लाते रहेंगे। Okay, good bye.